देखिए किट्टो भी आ गई है, कालू भी आ चुका है हमारा, जिसका नाम है देव।
नमस्कार जी सभी भाइयों को। भाई आज का व्लॉग पूरा अलग से शूट होने वाला है नए सिरे से, क्योंकि आज का व्लॉग हो रहा है शूट देसी अंदाज में।
चलिए शुरू करते हैं।
तो देसी अंदाज की जब बात करी दी थी तो सबसे पहले ये देखे झोपड़पट्टी जो कि पुराने समय से चली आ रही है। अरे बाबा! तो अभी भी हमारे खेत में ये प्रेजेंट है और आप आ सकते हो, देसी झोपड़पट्टी का स्वाद आज भी ले सकते हो। और भाई पूरे खेत का व्लॉग आज आपको दिखाएंगे और पूरी बाहर जो है खेत में जो भी हमारी फसलें हैं वो सारी आज आपको दिखाने वाले हैं। तो आइए इस व्लॉग का मज़ा लीजिए, पूरे देसी अंदाज में आज व्लॉग आपको दिखेगा। तो इधर ये हमारे गांव है, इधर गांव से आ रहा है रास्ता और ये रास्ता सीधा हमारे खेत में यहाँ उतर जाता है भाई। और ये हमारे गन्ने की फसल खड़ी है, इधर हमारे ताऊ जी का खेत है, इन्होंने ठेके पे दे रखी, जो कि देसी भाषा में ठेके पे और वैसे लीज पे दे रखी है ये।
रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का।
और भाई खेत की वीडियो तो आज स्पेशल बनेगी ही बनेगी, लेकिन उससे पहले देखिए सूरज की क्या मस्त किरणें बाहर निकल रही है। चारों साइड से बादल है, बीच में से सूरज दिख रहा है आपको। और ये देखिए पास पास को कैसे किरणें निकल रही है भाई, ज़बरदस्त मज़ा आ गया भाई देख के। तो भाई जो गन्ने की फसल है ना हमारी, उतनी ज़्यादा बढ़िया तो नहीं है, पर यह है कि हमारी दाल रोटी निकल जाए आराम से, बहुत बढ़िया। तो भाई वो लोग भी आज खेत में ऐसी फालतू फालतू में नहीं पड़ना भाई। दोस्तों आज तुम्हें एक बात बता दूं मैं, इसमें कोई दर्शाने वाली बात या कोई शो करने वाली बात तो नहीं है, लेकिन जो छः सात साल की हमारी मेहनत थी ना, वो मेहनत पूरी हुई और उस मेहनत का जो फल है ना भाई, वो आज हमें मिल चुका है। तो वो व्लॉग आपको दिखा रहा हूँ मैं, आइए पूरा मज़ा लीजिए भाई देसी स्वैग में।
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।
ये दूसरा रास्ता यहाँ से ज्वाइंट होता है, ये भी साझे का है ऐसे तो। तो इधर हमारे खेत है, इधर पड़ोसियों के खेत है, दोनों साइड में गन्ने की फसल है। और जो छः सात साल की मेहनत जो मैं बोला हूँ ना भाई, ये है वो छः सात साल की मेहनत। तो अभी पतझड़ है तो ये सारे पेड़ गंजे हो रखे हैं और हमारे जो ठेकेदार है वो सामने आपको छोटे से नज़र आ रहे होंगे, ये देखिए। और ये है भाई हमारे मेहनत छः सात साल की, जो कि पूरी हुई आज मेहनत, और इनमें हमने भेज दिया कटाई।
अच्छा।
और भाई इधर छुलाई भी लगा रखी है हमने, ये छोटा है, ये पोगी बोलते हैं गांव में इनको, तो ये पोगी छोड़ रहे हैं हम। और वो बोरू था ये गन्ना, तो उसको निकाल रहे बड़े बड़े को, छोटा छोड़ दिया हमने।
What?
तो इस बार यहाँ पे लग रहे हैं करेले। पिछली बार यहाँ पे ना खीरे लगा रखे थे भाई ने और पूरे दबा के खीरे खाए हम लोगों ने। यहाँ पे भी खीरे, घर भी खीरे, पूरे खीरे खाए। इस बार करेले लगा रहे हैं भाई यार, तो इस बार करेले दबा के खाएंगे।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना।
तो करेले की मैं थोड़ी पौध भी दिखा दूँगा भाई, कैसी होती है करेले की पौध।
हाँ ये कर लो पहले।
और ये है जी यहाँ के करेले की पौध। तो ये भाई ने गन्ना खाया होगा तो ये गन्ने के छुल्लक है भाई, वैसे तो इन्हें छुल्लक क्या है देसी भाषा में, लेकिन ये गन्ने का वेस्ट मटेरियल है। और ये है करेले की पौध। इसमें देखिए आप करेले के बीज भी जो कि जम के तैयार हो चुके हैं। और ये पेड़ है भाई इसके, ये इसमें लगाए जाएंगे इस खेत में। और यहाँ होता है करेला भारी मात्रा में तैयार। इधर भी करेले ही लगेंगे।
मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा माँ।
तो भाई ये लगे इधर करेले की फसल बोने में, और इधर हमारी फसल ये खड़ी है। ये ये हरा चारा है, गाय को, भैंस को, पशुओं को ये खिलाया जाता है। और ये गेहूं की फसल हमारी ये रही। हमने इस बार यही गेहूं बोए है, थोड़े से गेहूं है भाई इस बार, तो अच्छे गेहूं खड़े हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कहीं से गिरे नहीं है, कुछ नहीं है, बढ़िया गेहूं खड़ा है ज़बरदस्त। तो मैं चाहता हूं कि ऐसी फसल सभी के यहाँ पे हो। क्या हाल है भाई दोस्तों? भाई बढ़िया है। लोंडा गाना वो सुना खतरनाक।
कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम।
तो दोस्तों मैंने भाई लोगों से पता किया, कह रहे कि इसमें दो फसल होगी, एक खीरे की और एक करेले की। और चलिए अब चलते हैं वहाँ जहाँ से खेती तैयार होती है, यानी कि पानी के स्रोत के पास।
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
ये है भाई दोस्तों हमारी वाली ट्वेल, और अभी तो बंद पड़ी है, तुम्हें पता ही है, पिछले दिनों बारिश हुई थी, ओले ओले पड़े थे पूरे दबा के।
क्या कर रहा है यार तू? मतलब मजाक है क्या?
ये है भाई, ये रुका हुआ पानी है, ये अंदर से पानी आता है, ये जाता है नाली के साथ हमारे खेतों में।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
चलो जी आपको खेती भी दिखा दी, ट्यूबवेल भी दिखा दी, और अब आए हम सहतूत के पास। तो ये सहतूत लगे हैं, अभी कच्चे हैं, लेकिन पकने के बाद इनको खाओगे तो ये टेस्टी भी होते हैं और उसके साथ साथ ये बहुत ही लाभदायक भी होते हैं शरीर के लिए। ये देखिए। तो साथियों काफ़ी सारी फसलें आज मैंने आपको दिखा दी है, बता दी है। तो पहले नंबर पे मैंने आपको दिखाया गन्ने की फसल, दूसरे नंबर पे दिखाया सरसों की फसल, और तीसरे नंबर पे आपने हमारे पॉपुलर के पेड़ों की फसल देखी। चौथे नंबर पे हमारे जो धान है, गेहूँ, इनकी फसल देखी आपने, गेहूँ तैयार होने वाले हैं। चौथे नंबर पे, पाँचवें नंबर पे आपने देखा खीरे की और करेले की फसल, और लास्ट में आपने सहतूत के फलों का आनंद लिया जो कि शरीर के लिए बहुत लाभदायक होते हैं। तो इसी के साथ साथ चलते हैं नीचे, और कुछ यूनिक होगा तो ज़रूर दिखाएंगे। दोस्तों अपने व्लॉग की कुछ दिनों के बाद फिर से की है स्टार्टिंग, और आज कंधे पे आ चुका है फावला। इसी के साथ साथ अपनी कॉस्ट्यूम भी चेंज हो चुकी है। तो प्लीज़ खेत में कॉस्ट्यूम को तो जज मत करना, क्योंकि दोस्तों काम ही कुछ ऐसा होता है। और काम आप देख ही रहे हो, मेरे कंधे पे आ चुका है फावला,
मेरा गला घोट देगा तू। घोट दे पर।
और फावले की जिम्मेदारी आज आपको दिखाते हैं कैसे तेल निकलता है खेत में। अब ये यहाँ प्रॉपर तरीके से ये नाली नहीं बनी थी, उधर देखो लास्ट तक ये नहीं बनी हुई है, तो ये फावले द्वारा बनाई जाएगी और ये प्रॉपर तरीके से गन्ना बोया जाएगा। इसी के साथ साथ मैं आपको पिछले टाइम दिखाता ही अपने गेहूं की खेती खड़ी है।
तो भाई दोस्तों कुछ नाली हमें इस तरह से फावले से भी बनानी पड़ेगी और पूरा वर्क तो आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि उसके कारण व्लॉग भी लंबा हो जाता है और थोड़े सांस भी फूल जाते हैं। तो ये अपने गन्ने की बुआई कुछ इस प्रकार से हो रही है और लगभग इधर तो सभी की ऐसे ही होती है क्योंकि कोई कहीं से कर विलोम करता है, कोई कहीं से। और भाई जो ये नाली है ना जिसमें गन्ना बो रखा है, कट, पहले गन्ने को कटिंग करते हैं फिर ये गन्ना इसमें डालते हैं। तो ऐसी नाली अब तो ट्रैक्टर द्वारा निकाली जाती है जिसके ये पहिए आप देख भी रहे होंगे। और पहले बैलों द्वारा निकाली जाती थी जिनको बलद भी बोलते हैं। और अपनी पूरी फैमिली खेत में है। देखिए बच्चे कैसे खुशी खुशी गन्ने को बो रहे हैं। चलो भाई आपको किट्टो की बुआई तो दिखा दी थी गन्ना किस प्रकार से बो रही थी, और आप गुंजन को देखे गन्ना कैसे बो रही है। बीज को बिल्कुल ऐसे धीरे से रख रही है, कभी गन्ना इधर उधर हो जाए। और ये देखे किट्टो भी आ गई है और कालू भी आ चुका है हमारा, जिसका नाम है देव। हाँ भाई देव, गन्ना कैसे बोते हैं? वेरी गुड। देव को भी बोले तो हाँ ऐसे गन्ना ऐसे बोते, वाह। ए, वीडियो के बीच में तो फुर्ती आ जाती है बच्चों में भी, क्या बात है यार।
अबे साले तभी मेरा माफ करना गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ।
ओके। और भाई किट्टो और भी यहाँ गन्ना बो रहे हैं, ये देख लिए किट्टो और भी चल दी भाई गन्ना लेके। किट्टो कैसे बोलते हैं गन्ना? गन्ना बो के दिखाओ। वेरी गुड। अब किट्टो से भी गन्ना बोना आ गया भाई, और उम्मीद है कि इस बार गन्ना बढ़िया निकलेगा। हाँ किट्टो इधर देख के बता, गन्ना बढ़िया निकलेगा ना? चलो वेरी गुड। नहीं, झूठ बोल रहा है। तो भाई दोस्तों जैसे कि आपने देखा मैंने थोड़ी देर तो फावला चलाया, फिर थोड़ी देर मैंने खेत में दवाई डाली, उसके बाद मैंने हल चलाया कुछ देर, जैसे कि आपने वीडियो में देख लिया ऑलरेडी। और अब भाई चला रहे हैं हल, तो इसको बोलते हैं देसी जुताई,
कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये?
और गांव की भाषा में इसको हमारे यहाँ तो बोलते हैं पाड़े पाड़ने, यानी कि पाड़े पाड़ रहे हैं अभी। तो इसके बाद फिर मेड़ा मारेंगे ताकि ये समतल हो जाए, एक सार हो जाए भूमि, और फिर इससे धीरे धीरे गन्ना निकलना शुरू हो जाएगा। तो जो भी बाहर से भाई लोग हैं और मेरे चैनल पे बने हैं तो ऐसे गन्ने की बुआई होती है। लो भाई दोस्तों देखते ही देखते खेत में मेड़ा भी लग गया है और खेत हो गया एक सार। बस अब इसमें ईख निकल के आएगा, फिर ईख की भी फसल उम्मीद है कि आप लोगों को हम दिखाएंगे। और फिर से मेरा काम हो गया स्टार्ट फावले का, क्योंकि जो कोने में होते हैं वहाँ तक बैल नहीं पहुँच पाते हैं, मेड़ा नहीं पहुँच पाता कोने में। तो मैं फावले से एक सार कर रहा हूँ और इसी के साथ साथ अपने ब्लॉग का करते हैं एंड। अगर व्लॉग, देसी व्लॉग आपको थोड़ा भी पसंद आया तो लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेगा। Okay bye bye.